हलो फ्रेंड्स वल्कम टू माई योटूब चैनल आज इस वीडियो में हम एलकेजी यूकेजी के मैथ वक्षीट सॉल्व करेंगे बच्चों को नर्सरी में जब नंबर राइटिंग आ जाती है तो उन्हें नंबर की स्पेलिंग का भी प्रैक्टिस कराना होता है तो चलिए देखते हैं यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइकन जरूर प्रेस करें ताकि लेटेस्ट अपडेट आपको मिल सके तो चलिए स्टार्ट करते हैं वक्षीट इस वक्षीट में हमें 1 का और 10 तक इस पेलिंग को फिल करना है जैस आर ए इसी तरीके से फोर इसी तरीके से फाइब इस आई एक्स शिक्स एस इवी ए एन ए आई जी एस टी एन आई एन ए टी ए एन आगे जो वक्षीट है इसमें बच्चों को इस पेलिंग से रिलेटेड ही प्रेक्टिस करानी है लेकिन इस पेलिंग के जो वर्ड है लेटर है उनको रंडम लिखा गया है उनको यहां से वाक्स में सीक्वंस एरेंज करना है जैसे वट तो वन पहले लिढ दिया वको क्रॉस कर दिया ग्रॉस करने से बच्चे कंफ्यूज नहीं होते एन एन क्रॉस कर दिया ए इसी तरीके one key spelling complete away O and E 2 ka 2 3 ka T H R E E F O U R 5 ka F R I V E सी तरीके से 6 ka S I X 7 S E V E N 8 ka E I G H T N I N E 9 T E N 10 Next two types है, इसमें write the number that comes after, यानि की number के बाद में कौन सा number आता है? उसे लिखना है, आट 8 के बाद 9, 4 के बाद 5, 2 के बाद 3, 7 के बाद 8, 9 के बाद 10, 3 के बाद 4, and 1 के बाद 2, 6 के बाद 7, 11 के बाद 12, 13 के बाद 14, 15 के बाद 16, 17 के बाद 18, 19 के बाद 20, इस तरीके से 1 के 20 का number प्रेक्टिस हो जाता है, और बच्चों को before or after का concert भी समझ में आजाता है, अगें दिखते हैं, write the number that comes in between, यहाँ पे आपको जो दो number दिये गए हैं, उनके between, उनके बीच में जो number आता है, उसे find करना है, और उसे write करना है, यहाँ पे 9, यहाँ पे जा रहा है, इसे समझाने के बाद 9 के बाद कौन सा number आता है, तो 9 के गाता है, 10, इस तरीके से हम इसको 10 लिखने के बाद समझा सकते हैं, कि 10 के बाद में 11 आता है, और 11 के पहले में 10 आता है, तो इसे तरीके से 7 के after, 8, 13 के after, 14, 17 के after, 18, 2 के after, 3, 8 after, 9, 15, 11, 12, 15, 16, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 12, 13, 14, 16 17 18 6 7 8 5 6 7 18 19 20 अगली वक्सीट दिखते हैं इस वक्सीट में बच्चों को 1250 का नंबर अरेंज करना है इस से लिखना है तो 123456789 10 11 12 13 14 15 16 10 10 19 20 इस तरीके से यह पूरी वक्सीट बच्चों को कराएं इस टाइप में आपको greater than less than or equal to का काउंसेट बच्चों को समझाना है इसके लिए आप इस तरह का चित्र बना लें फीगर बना लें इससे बच्चों को greater than और less than equal to का concept समझाने में काफी एजी हो जाता है यह यह greater than equal to और less than का हम प्रयोग कहां करते हैं जहां पर हैं कम ज्यादा और बराबर की चीजें बताने होती हैं वहां पर इस symbol का यूज किया जाता है जैसे हमाई पास two digits है three and two यहां पर हमें दिखाना है कि three ज्यादा है तूप कम है तो हम इस symbol का यूज करेंगे यानि की ज्यादा की तरफ symbol का यह मूँ open कर देंगे यानि कि क्रोकोडाइल का फेस ज्यादा की तरफ ओपन होगा, क्रोकोडाइल को ज्यादा चीजे पसंद हैं, तो उसी तरफ अपना मूँ खोलेगा, तो इस तरीके से हम बच्चों को समझा सकते हैं, और यह equal to, यानि कि जब उसको बराबर बराबर चीजे मिलेंगी, तो क्रोक प्रोकोडाइल के बंद मूँ की तरह है, जहां पर चीजे बराबर मिल जाएंगी, एक जैसे मिल जाएंगी, क्रोकोडाइल अपना मूँ नही खोलेगा, इस तरीके से लेस दैन, यहां पर भी वही कॉंसेप्ट है जैसे ग्रेटेस दैन का था, कि जिस तरफ ज़ादा सब्कूरा अपना मुह्स सुलाने के लिए इस तरीके के समय करें का नोई यौरणे करें यहां पर फार अशार के पर फार है शाम हमें आरेंज्स करना आ है कि कौन सा यहां पर अच्छे से इसको follow करेगा तो 4 कम है 5 ज्यादा है तो हम यहाँ पे less than का symbol यह वाला symbol यान की 5 ज्यादा है 5 की तरफ crocodile का mouth open होगा 3 ज्यादा है अगेन वही 9 ज्यादा है तो 9 की तरफ crocodile का mouth open होगा यहाँ पे 5 कम है और 7 ज्यादा है तो 7 के तरफ ही इसके बाद यहाँ पे 2 and 2 equal है तो यहाँ equal का symbol इसको पढ़ने के लिए हम बता सकते हैं 4 is less than 5, 9 is greater than 8, 5 is less than 7, 1 is less than 3, 2 equal to 2, 5 equal to 5 इस तरफ की से match the following number यहाँ पे again spelling की practice बच्चों को करानी है यहाँ पे 14 लिखा है तो 14 की spelling से match करानी है 15, 13, 11, 12, 18, 17, 20, 19, 16 इस वक्षिक में हम big and small and biggest का concept देखेंगे यहाँ पे पहला जो है circle दा big picture दो picture यहाँ पे compare की गई है तो एक small है और एक big है तो बच्चों को समझाए तो इस तरीके से big वाले picture पे ऐसे circle करना है अगेन यहाँ पे इसमें से यह small है यह big है circle यह small है यह big है अगेन यहाँ पे यह big है और यह small है इस worksheets में तीन पिक्चर के बीच में compare किया गया है और इसमें से हमें वह find करना है जो सबसे बड़ा है यानि कि biggest फीगर जो है concept देखेंगे यहाँ पे which one is dollar जो सबसे लंबी है उसे mark करना है और जो छोटी है उसे identify करना है यानि कि dollar and smaller दोनों को find करना है जिसमें से dollar को mark करना है इन दोनों में छोटी कौन सी है यह छोटी है और यह बड़ी है यानि कि लंबी है dollar है इसमें dollar एंड यह smaller है rightяет यहां पर यह चोटी है smaller है यह बड़ी है dollar यह चोटी है और ये लंबी है, और ये लंबी है, टॉलर है again, ये size small है और ये fit on ये small है ये同 है नेक्ट वयक्सीट में हमें सेप के एशे बेस पर प्रैक्टिस करानी है बच्चो को इस तरह के फिगर से आप बच्चो को सेप की practice अच्छे से करा सकते हैं इसमें क्या करना है कि जो भी shapes दिये गया है उसको different different color से color करना है और shapes को count करके यहाँ पर उनका number लिखना है shapes count and color तो चलिए देख लेते एक example के लिए यहाँ पर square को red किया गया है तो यहने कि सारे square को red color से करना है rectangle को blue triangle को green and circle को yellow तो देखते हैं circle square कितने है 1, 2, 3, 4, 5 यहाँ पर 5 square है triangle 1, 2, 3, 4, 5 rectangle 1, 2, 3, 4, 5 and circle 1, 2, 3, 4 और एक eyes वाला 5 तो इस तरीके से वाक्षीट के माद्यम से बच्चों को revision भी कराया जा सकता है concept भी clear कराया जा सकता है तो बच्चों को वाक्षीट प्रक्टिक जरूर करा है यह वीडियो आपको कैसा लगा? कमेंट बॉक्स में लिखके जरूर बताएं थैंक्स फर वाचिं इस वीडियो